हेलो स्टूडेंट्स, तो आज के स्टूडियो में हम सीख रहे हैं टैक्सेशन। आज का वीडियो दोनों मीडियम के लिए यूजफुल होने वाला है, मैं दोनों मीडियम में ही एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जो चैप्टर हम सीख रहे हैं उसका नाम है Income from other sources and tax planning, अन्य साधनों આવક અને कर आयोजन। अपने पास बुक जरूर रखिएगा। आज हम एक लेटेस्ट हम प्रैक्टिस करने वाले हैं और उसके थ्रू ही जो बेसिक इसके रूल्स आने वाले हैं वो भी हम सब बनने वाले हैं। बुक में देखिएगा, आपके पास होगा यहाँ पर, नहीं तो पेपर डाउनलोड जरूर कीजिएगा। टू थाउजेंड ट्वेंटी में जो एग्जाम हुई थी फिफ्टी मार्क के साथ, उसके अंदर इस चैप्टर का जो क्वेश्चन नंबर फोर में जो पूछा गया था उसका आज हम कंप्लीट सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, कोई क्वेरी रहती है तो मुझे कमेंट कीजिएगा और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंच सके। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नाम पढ़ लेते हैं, यहाँ बीमल शाह लिखा गया और यहाँ पर कुछ इनकम दी गई है, टोटल मिला के छः के आसपास दी गई है, ठीक है। उसका फाइनेंशियल ईयर नाणाकीय जिसे हम पाछला वर्ष बोल सकते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन दिया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बैंक चार्ज के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन दी गई है, टू परसेंट गिना जाएगा जो भी वो अमाउंट कलेक्ट कर रहा है उसके ऊपर। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, सबसे पहले टैक्स पेबल बाय हिम, उसके द्वारा जो चुकवा पात्र कर वो हमें फाइंड आउट करना है कि उसको टोटल टैक्स कितना भरने को आएगा। असेसमेंट ईयर बताया गया आकरणी वर्ष ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू, क्योंकि पाछला वर्ष ट्वेंटी से ट्वेंटी वन है। और साथ साथ में हमें उससे सजेशन भी करना है कि उसका टैक्स लायबिलिटी जो है, जवाबदारी, वो कम हो जाए, रिड्यूस हो जाए, ठीक है, वो भी हमें सजेशन देना है। और साथ साथ में हमारी ओपिनियन बतानी है कि जो न्यू वाला टैक्स रिज्यूम है क्या वो उसके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो हमें न्यू और ओल्ड दोनों का हमें टैक्स फाइंड आउट करना पड़ेगा। जो पेबल टैक्स आएगा ओल्ड और न्यू के अकॉर्डिंग, जूनू और नवू दोनों कर मारखाड़ के अकॉर्डिंग जो उसका टैक्स आएगा वो दोनों का हम कंपैरिजन करेंगे। उसके बाद हम उसे सजेशन देंगे कि न्यू वाला उसके लिए बेटर होगा या नहीं। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर जो कैलकुलेशन दिखाना है चुकवा पत्र करनी गणतरी, उसका हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं पहली इनकम, यहाँ पर देख लीजिए सैलरी की दी गई है, पगाરની आवक। आपको पता है कि चार हेड होते हैं, चार शीर्षक के अंतर्गत होता है, जैसे सैलरी ले लो मतलब पगाરની आवक, हाउस प्रॉपर्टी मकान मिलकतनी आवक, ठीक। तो जो सबसे पहले अदर है, Income from other source के अलावा की जो इनकम आ रही है वो अलग साइड में लिख लो। जैसे यहाँ सैलरी का दिया, डायरेक्ट देखिए टैक्सेबल डायरेक्ट दिखा गया है, टैक्सेबल मतलब कर पात्र डायरेक्ट लिखा गया है। वरना यहाँ पर हमें क्या करते हैं, उसका जो स्टैंडर्ड डिडक्शन होता है वो फिफ्टी थाउजेंड पहले माइनस कर दे, लेकिन डायरेक्ट टैक्सेबल अमाउंट है, मतलब यही डायरेक्ट हमको यहाँ पर इन्वॉल्व कर लेनी है। सिक्स लाख का हमारा, हमारा सैलरी का इनकम का जो टैक्सेबल है वो लिख लिया, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद देखिए स्टार्ट जो हो रही है इनकम, ये हमारे Income from other source अन्य साधन की आवक है। तो आप समझ जाइए ये हमारा, यहाँ से आप हेडलाइन चेंज कर सकते हो जस्ट इंफॉर्मेशन दर्शाने के लिए, Income from other sources ऐसा लिख दीजिएगा, ठीक है, अन्य साधनों માંથી आवक। उसके बाद जितनी आवक है वो मैं साथ में ऐड करके आउटसाइड कर देंगे, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए कौन सी इनकम दी गई है, यहाँ पर एट परसेंट का इंटरेस्ट दिया गया है ब्याज गवर्नमेंट सिक्योरिटी का, और यहाँ पर देखिए डायरेक्ट।
ग्रोस दिया गया, इसका मतलब हमें टीडीएस यहाँ पर ऐड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। डायरेक्ट हम लोग सिक्सटी थाउजेंड ऐड कर लेंगे क्योंकि ग्रोस दिया गया इसके लिए सिक्सटीन थाउजेंड हमारा इसका इनकम आ जाएगा। क्लियर है। आगे बढ़ते थर्ड अगला टॉपिक दिया, डिबेंचर का इंटरेस्ट दिया गया जिसका कंपनी का नाम है एएमसी। यहाँ पर टेन परसेंट टीडीएस दिखा गया, यहाँ पर ग्रोस नहीं लिखा गया, तो इसका मतलब हमें इसे ग्रोस करना होगा। जो नाइन थाउजेंड का जो इंटरेस्ट है, जो ब्याज की आवक है, उसे हम क्या कर देंगे, ग्रोस कर देंगे। और ऑलवेज टेन परसेंट के अकॉर्डिंग ही होता है, तो क्या करना है, ऑलवेज इंटू में हंड्रेड होता है क्योंकि हंड्रेड के अकॉर्डिंग कितना होगा और माइनस करके हमको नाइन्टी के अकॉर्डिंग दिया गया होता है, नाइन्टी पे इतना है तो हंड्रेड पे कितना, तो ऑटोमेटिक इसका ग्रोसिंग वैल्यू आ जाएगा टेन थाउजेंड आ जाएगा। क्लियर है। आगे बढ़ते अगला टॉपिक इसी तरह। अब यहाँ पर अगेन इंटरेस्ट दिया गया है डिबेंचर ऑफ टाटा लिमिटेड, यहाँ पर भी टेन परसेंट टीडीएस है, यहाँ पे ग्रोस नहीं बोला गया, यहाँ नॉट लिस्टिंग लिखा गया, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे टीडीएस माइनस करने के पहले का दिया गया तो टेन परसेंट टीडीएस इसमें ऐड करना है। तो देखिए कैसा होगा, इसकी अमाउंट दी गई थर्टी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड, वैसे ही हमें इंटू में ऑलवेज हंड्रेड करना है और डिवाइड में कितना करना है, नाइन्टी करना है, तो ऑटोमेटिक इसका जो ग्रोसिंग वैल्यू है थर्टी सिक्स थाउजेंड हमारा आ जाएगा। आगे नेक्स्ट इनकम, यहाँ पर अगेन हमें इंटरेस्ट दिया गया है, इस बार के डिबेंचर जो बजाज लिमिटेड के हैं यहाँ पर फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड दिया गया, यहाँ पर भी अगेन टीडीएस टेन परसेंट दिया गया, ग्रोसअप वैल्यू नहीं दी गई है तो उसे हम ग्रोसिंग कर लेंगे। तो फटाफट इसी तरह से करेंगे, इनटू में हंड्रेड करेंगे और डिवाइड में नाइन्टी करेंगे, तो ऑटोमेटिक इसकी अमाउंट जो निकल के आएगी फोर्टी एट थाउजेंड का इंटरेस्ट बन जाएगा, ब्याज बन जाएगा। आगे बढ़ते बेसिक है, आपको I hope कि पहले से पता होगा, टैक्सेशन बीकॉम के अंदर आपने स्टडी की होगी, ऐसा कुछ इसमें कोई टॉपिक नहीं जिसमें डीप में मैं डिस्कशन कर सकूं। यहाँ पर अगेन इंटरेस्ट दिया, टैक्स फ्री डिबेंचर थे जो मारुति लिमिटेड के थे, फिर से नॉट लिस्टेड, उसे कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर टेन परसेंट टीडीएस बाद का दिया गया तो उसे हमें ऐड करना है, तो कैसे करेंगे, सेम टू सेम प्रोसेस, और ऑलवेज ग्रोसिंग वैल्यू 90 के अकॉर्डिंग ही कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर हाईएस्ट टेन परसेंट ही होता है, तो यहाँ पर टेन परसेंट कर लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा एटीन थाउजेंड। यहाँ पर देख लीजिए सारी इनकमें हो चुकी है कंप्लीट जितनी थी। अब हम लोग यहाँ पे क्या कर लेंगे, टोटल कर लेंगे। ये सारी जो इनकम थी वो हमारी अदर सोर्स की थी, अन्य साधनीय आवक, तो टोटल मान लीजिए कितना आ रहा है अन्य साधनीय आवक, one lakh twenty eight thousand हमारा आ रहा है। अब इसे टोटल कर लेते हैं, ठीक है। जो अन्य अदर सोर्स के अलावा की जो इनकम थी ओनली सैलरी का था, पगार का छः लाख, तो टोटल मार के आ जाएगा सात लाख अट्ठाईस हज़ार का हमारा क्या हो जाएगा, ये यहाँ पर इनकम हो जाएगा। अब यहाँ पर एक एजम्पशन दिया गया था, ध्यान से देखिएगा, हमने देखा था यहाँ पर बैंक चार्ज दिया गया टू परसेंट, ठीक है, जो वो हमारा सारा सारा कलेक्शन कर रहा है उसका टू परसेंट वो क्या ले रहा है, बैंक चार्ज ले रहा है। तो टू परसेंट गिनना किस किस पर याद रखिएगा, आप एक ग्रोसिंग वैल्यू पर मत गिनिएगा। आपको क्या करना है, जो यहाँ पर ओरिजिनल वैल्यू दिया गया जो हम उसने कलेक्ट किया है उसी पर आपको टू परसेंट गिनना है। मतलब sixteen thousand plus nine thousand plus third fourth और फिफ्थ, पांचों पांच अमाउंट को प्लस कर लीजिए तो आपके पास जो टोटल आने वाला है यहाँ one lakh sixteen thousand eight hundred आएगा, तो उसके ऊपर आपको टू परसेंट गिनना है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। आपको जो जो इंटरेस्ट उसने कलेक्ट किया है यहाँ पर two three four five six, salary को मत गिनिएगा, इंटरेस्ट जितने भी थे सारे के सारे प्लस कर लीजिए, उसके बाद टू परसेंट उसका हम चार्ज गिन लेंगे। तो टू परसेंट के अकॉर्डिंग जो आने वाला है इसका चार्ज वो आएगा two thousand three hundred thirty six और हमें क्या करना है, लेस करना है, हमारी इनकम में से खर्चा है, एक्सपेंस है, माइनस कर देना है। तो आखिर में जो आएगा seven lakh twenty five thousand six hundred sixty four rupees, ये हमारी एक्चुअली ग्रोस टोटल इनकम मानी जाएगी। अब इसके अंदर एक और लेस सेक्शन आता है, डिडक्शन आता है, वो अंडर सेक्शन 80C से लेकर 80D के अंदर जितनी भी इनकम होती है वो सब यहाँ पे माइनस, इन्वेस्टमेंट जो होता है वो माइनस कर लिया जाता है। बट यहाँ पर ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन दिया नहीं गया है, ये थोड़ा डीप में टॉपिक है, ठीक है, जो यहाँ पे मैं समझाने की कोशिश नहीं करूँगा, किसी और वीडियो में समझाऊंगा। यहाँ पर माइनस करने के लिए कोई भी अमाउंट नहीं, तो डायरेक्ट जो हमारा इनकम बचा वही कभी डायरेक्ट क्या बन जाएगा, टोटल इनकम बन जाएगा, मतलब ये टैक्सेबल इनकम हमारा बन जाएगा। ये हमारा हो गया है कंप्लीट। आई होप यहाँ तक आपको समझ में आएगा। क्वेरी रहती है तो मुझे कमेंट कीजिएगा। अब हम लोग आते हैं इसका मेन पॉइंट पर, कितना उसको टैक्स पे करना पड़ेगा वो हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं। दोनों के अकॉर्डिंग, न्यू और ओल्ड दोनों के अकॉर्डिंग हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं। दोनों लिखा है क्योंकि यहाँ पर, अ, न्यू लिखा गया इसलिए हम न्यू का कैलकुलेशन दिखाना होना, ओल्ड का ही कैलकुलेशन करके हम लोग छोड़ देते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर दोनों का कैलकुलेशन दिखा रहे हैं, न्यू नवु कर मार्कू और ओल्ड, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए हमारा जो अभी तक का जो कुल आवक था वहाँ पर हमने कैरी फॉरवर्ड कर लिया यहाँ पर seven lakh twenty five thousand six hundred sixty four. अब दोनों का देख लीजिए कैलकुलेशन कैसे होता है, समझिएगा ध्यान से। जैसे पहले न्यू का कैलकुलेशन करने जा रहे हैं तो जैसे आप सबको पता होगा कि टू लाख फिफ्टी तक ऑलवेज क्या होता है, नील होता है, कोई भी टैक्स लगता नहीं, चाहे ओल्ड हो चाहे न्यू हो। तो आप नील लिख लीजिएगा। उसके बाद टू लाख फिफ्टी के अबव और फाइव लाख तक जितनी भी अमाउंट रहेगी तो वहाँ कितना परसेंट है, फाइव परसेंट। याद रखिए हमको इतने पे गिनना है। ये सारा मैंने इसलिए लिखा कि आपको याद रहे, समझाने के लिए लिखा है, हमको यहाँ तक जाना नहीं है क्योंकि हमारी इनकम तो इतनी हुई है। तो यहाँ पर फाइव लाख के अंदर अभी इनकम है, तो यहाँ पर बीच में कितना अमाउंट आ रहा है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का अमाउंट आ रहा है। तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का कितना परसेंट गिनना है हमें, फाइव परसेंट गिनना है, तो कितना आएगा, ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड आएगा। अगली नेक्स्ट फाइव लाख के अबव और सेवन फिफ्टी के अंदर उतने अमाउंट के ऊपर कितना होगा, टेन परसेंट। अब देखिए हमारी इनकम सेवन फिफ्टी के अबव नहीं है, ना ही सेवन फिफ्टी है, तो सेवन फिफ्टी तक मत गिनिएगा, हमारा seven lakh twenty five thousand six hundred sixty four rupees है। तो फाइव लाख से लेकर इतने के बीच कितना अमाउंट, अमाउंट आ रहा है, इनकम कितनी आ रही है देख लीजिए, two lakh twenty five thousand six hundred sixty four की इनकम आ रही है, राइट। तो इतनी अमाउंट पर आपको टेन परसेंट गिनना है, याद रखिएगा। आप चाहो तो सेवन फिफ्टी की जगह डायरेक्ट ये अमाउंट लिख लीजिए seven lakh twenty five thousand six hundred sixty four, क्योंकि यहाँ तक की इनकम हमारे पास है। तो इसका टेन परसेंट आप गिनेंगे तो यहाँ पर हम लोग राउंड फिगर कर लेते हैं twenty two thousand five hundred sixty six. अब आगे गिनने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारी अमाउंट तो सेवन लाख फिफ्टी के अबव है ही नहीं। ये तो जस्ट मैंने इसलिए लिखा कि आपको पता रहे कि यहाँ पर भी देखिए कितना परसेंट आएगा, टेन लाख तक फिफ्टीन परसेंट आएगा, फिर ट्वेल्व लाख से टेन लाख से ट्वेल्व लाख फिफ्टी तक ट्वेंटी परसेंट आएगा, ट्वेल्व फिफ्टी से फिफ्टीन परसेंट तक ट्वेंटी फाइव परसेंट और फिफ्टीन के अबव होगा तो थर्टी परसेंट। इस तरह से हमारा होता है न्यू वाला। ओके, ये आपको समझाने के लिए मैंने लिखा है, बाकी हम लोग को लिखने की जरूरत नहीं है। और टोटल यहाँ पर गिन लेते हैं तो टोटल यहाँ पे जो आएगा thirty five thousand sixty six rupees आएगा। क्लियर है। अब फोर परसेंट हेल्थ और एजुकेशन का हम लोग गिन लेते हैं, ये हमारा इनकम टैक्स हो गया, आयकर हो गया, तो फोर परसेंट यहाँ पर निकालेंगे तो one thousand four hundred three rupees हो जाएगा। और टोटल जो हमारा पेबल आएगा यहाँ पर, जो हमें यहाँ पर चुकाना है वो आएगा thirty six thousand Four hundred sixty nine rupees बन जाएगा यहाँ पर न्यू के अकॉर्डिंग। अब इसी तरह हम लोग देख लेते हैं ओल्ड के अकॉर्डिंग में। ओल्ड के अंदर तीन क्राइटेरिया होता है, फाइव, ट्वेंटी और थर्टी होता है, ठीक है। यहाँ पर पहला टू लाख फिफ्टी तक तो यहाँ पर भी हमारा क्या होता है, नीली होता है, कोई टैक्स लगता नहीं है। अब टू लाख फिफ्टी के अबव और फाइव लाख के बिटवीन फाइव परसेंट होता है, जो यहाँ पे भी होता है सेम टू सेम। तो इसके अबव इसके बिटवीन हमारी टू लाख फिफ्टी की अमाउंट आ रही है, ठीक है। ये रफ का मैं ऐसे लिखिएगा मत, तो यहाँ पर भी बारह पाँच सौ आ जाएगा हमारा टैक्स। अब फाइव लाख से लेकर टेन लाख के बीच की जितनी में अमाउंट है उसका ट्वेंटी परसेंट होने वाला है। हमारी अमाउंट तो सेवन लाख ट्वेंटी फाइव ही है, टेन लाख तो है ही नहीं, तो यहाँ पर सेवन लाख ट्वेंटी फाइव तक ही गिनना है। तो पाँच लाख से लेकर सात लाख पच्चीस के बीच कितना, वही दो लाख पच्चीस छः सौ चौंसठ, इसी का हमको गिनना है ट्वेंटी परसेंट। कितना परसेंट? ट्वेंटी परसेंट गिनना है। तो ट्वेंटी परसेंट निकल के आएगा forty five thousand one hundred thirty three. उसको राउंड फिगर कर दिया। अब आगे गिनना की जरूरत नहीं है, थर्टी परसेंट होगा ही नहीं, क्योंकि हमारा टेन लाख के अबव तो हमारी इनकम है ही नहीं। ये तो जस्ट मैंने आपको समझाने के लिए लिखा कि आपको पता रहे कि यहाँ तक हमको गिनना है, थर्टी परसेंट थर्टी परसेंट यहाँ पर किस तरह से होता है दोनों के अंदर। तो टोटल मान लेते हैं यहाँ पर, तो fifty seven thousand six hundred thirty three total हमारा इनकम टैक्स आयकर हो जाएगा, जिसमें प्लस कर लेते हैं हेल्थ और एजुकेशन फोर परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पर two thousand three hundred five rupees हो जाएगा और टोटल मिला के हो जाएगा fifty nine thousand nine hundred thirty eight rupees हो जाएगा। हो चुका दोनों के अकॉर्डिंग। अब इसको सजेशन देना कि न्यू वाला उसके लिए बेनिफिट होगा कि नहीं। देखिए ओल्ड वाले में 59 के समथिंग, 60 के समथिंग आ रहा है, 60,000 के समथिंग, और यार 36 के समथिंग, तो ऑलरेडी इसमें कम आ रहा है, टैक्स पेबल कम हो रहा है कि नहीं हो रहा, कितना कम भरने को आ रहा है। देखा जाए तो thirty twenty three thousand four hundred sixty nine का अमाउंट उसको कम लेस भरने को आ रहा है न्यू के अकॉर्डिंग। तो उसको हम क्या सजेशन करेंगे, न्यू टैक्स रिजिम उसको सजेशन करेंगे, ये उसके लिए बेनिफिट रहेगा। बस आपको इतना लिख देना है। I hope आपको दोनों का कैलकुलेशन समझ में आया होगा। थोड़ा सा स्पीड में समझाया, पर ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। बेसिक्स है। I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा। और यहाँ पर इनकम कैसे फाइंड आउट की वो भी पता चलेगा। बेसिक सा सम था, आपको बता दूं इलस्ट्रेशन नंबर आप फॉर जरूर कीजिएगा, सेम टू सेम यही सम्स पूछा गया है। और इस चैप्टर के अंदर एग्जाम्पल भी अगर करते हो तो आपको मोस्टली चैप्टर आ जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best, thank you.